मैंने कल से लेके आज तक सभापती मोधिया सारे विपक्च के भासन को सुना सारे विपक्च के भासन में असत्य गुमरा करने वाले तत्य निरासाबादी डर और डर की जो पराकास्था हो सकती है कि डर के आगे कुछ नहीं है हम कभी जीत नहीं सकते उस तरह के भासन को देखा यहां विपक्च के नेता ने भासन दिया सवापती महदिया मैं वो नहीं हूँ जो हूँ जो मैं दिखता हूँ वो मैं नहीं हूँ पिछले बार मैंने कहा था कि यहां प्रेत आकर भासन देखे चला गया इस बार जो मुझे लगा उनके भासन से कि एक फिल्म हमने देखी थी मिस्टर इंडिया अनिल कपूर जो है किसी को दिखते नहीं है फिर दिख जाते हैं यदि लाल जो है कहीं दिखाई देगा तो वो मिस्टर इंडिया के अनिल कपूर है जो दिखते हैं वो नहीं दिखते हैं यो दिखते हैं वो नहीं दिखते विपक्ष का क्या डर है सवापती महदिया यह आप समझे गॉस्पेल टूथ के आधार पर असत्य को सत्य बनाने की कोशिश कर रहे हैं पूरा विपक्ष जो मुस्लिम की राजनीती करता रहा आज हिंदू हिंदू चैला रहा है जिस लोग सभासे अफदेश के जिस लोग सभासे अफदेश पासी M.P. है उसका नाम फैजाबाद है किसी ने फैजाबाद नहीं का जाए यही भारती जंता पार्टी की जीत है यही मोदी की जीत है प्रणार मंतरी जी को धढ़ाई देना चाथा हूं धन्न्यबाद देना चाहता हूं अधर ने पूरे देस को ये मैसेज दे दिया कि ये देश हिंदू हां और मुस्लमान के नाम पर कोई लाज निती न passado सकती है फैजाबाद का छाय कि आदमिने लिए कर दोई क्या सकते इन्हों ने का हमारे ऊपर इडी आ गई हमारे ऊपर सिभी आई आगई हम किसी से नहीं डरते आप वहां चले गए बासबणा चले गए आपने क्या भासन दे दिया क्या जीत गए मैं एक ऐसा सक्स हूँ अखलेजी सुनिया अराम से मेरे उपर कॉंग्रेस और जेमेम ने 44 केस किये मेरे 80 मेरे 80 साल 85 साल के मापिताजी के उपर केस हुए गैलरी में मेरी बाई बैटी हुए है मेरे बच्चे के बैटे हुए हैं उनके उपर केस हुआ भाई के उपर केस हुआ और सरकार ने RTI मैंने मंगाया है 10 करोड रुपईया हाई कोट और सुप्रीम कोट में मेरे से केस लड़ने के लिए किया मैं जब चुनाल लड़ने के लिए गया राहूल गांधी जी की यात्रा हुई मलिका अरजुन खरगे का दो कारिक्रम हुआ प्रियंका गांधी जी गई उन्होंने कहा कि मैं चेंबर मे के पास वोट मांगने नहीं जाओंगा दो मार्च को पार्टी ने मेरा टीकट रनाउंस किया दो मार्च को मेरा चुनाओ एक जून को हुआ 90 दिन के पूरे केमपेन में मैंने जन्ता से वोट नहीं मांगा और मैं यहाँ पारलियमेंट में जीत कराया आपको हरा कराया हूँ जिस छेतर से हमद स्वरेन विधायक हैं उस जिले का मैं सांसद हूँ और आदिवासी बाहुली इलाके से मैं 10,000 वोट से जीत कराया मेरा समय है आप सुनिये ही मेरा समय है पांच मिनट में ख़तम नहीं होगा यह बाते किस तरह का सत्त और सत्त की बात कर रहे हूँ आप कर रहे हो घुसलिम की बात कर रहे हो मंदल सुत्र की बात कर रहे हो कि प्रधान मंत्री जी ने घुसपैठिया कह दिया हाँ प्रधान मंत्री जी ने घुसपैठिया कह दिया 2009 में सभापती महदिया आप मंत्री थी 2009 से इस संसद में इस सदन में मैं 200 बार बोल चुका हूँ कि मैं जिस इलाके से आता हूँ बंगलादेश वहाँ बंगलादेशी घुस्पैठिया बढ़ा हुआ है संथाल प्रणामे चाहे वो जामताड़ा हो पाकुड हो साहब गंज हो उर्सिदाबाद हो मालदा हो किसन गंज हो अरर्या हो और हालत ये है हमारी स्थिती ये है कि यहां बिजय हासदा बैठे वे मैं उनसे पूछ रहा था गोपिचा के गाउं है गाय काट दिया और गाय काटने का जब मुसल्मानों ने प्रतिरोद कि अभी बंदर दिन पहले पूरे बंगलादेश वहां से आके बंगलादेशी गुस्पेटिय जो अपने आपको पसिम बंगाल का नागरिक करते हैं उन्होंने हमारी बहुबेटी का इचत लुटा उनके घर को चलाया उनके घर को भगाया आप कह रहे हो कि वो बंगलादेशी घुस्पेटिय नहीं है उनकी जंसज्ञ्या नहीं है पूरे देश वर में मैं गोपी चक्की बात कर रहा हूं सवापती महदिया सवापती महदिया सवापती महदिया पूरे देश में परिश्वन हो गया पूरे देश में परिश्वन हो ग वो 26% हो गई ये पूरे देश को जानने के आवशक्ता है एक लोग सवा का सीट आदिवासी का और तीन विधान सवा का सीट घट रहा है परिसीमन नहीं हो गया घुस्पेटिये बढ़ रहे हैं आदिवासी लड़कियों के साथ साधी हो रही है धर्मांतरन हो रहा है इसके बा बहपतिम होदे सिव की बात होती है हम उस विचारधारा के लोग हैं आतजल गर्गरी छलकत जाए जिसको कोछ समझ में नहीं आती यदि आपको सिव का ही दिखाना था गुरु नानक का दिखाना था तो मंदिर चले जाते यार गुर्द्वारा चले जाते इस पार्लेमेंट में फोटो क्यों निखा रहे हैं चले जाते ना और जिस अभय मुद्रा की बात कर रहे हैं मैं ब्रामीन हूं और मुझे गर्म है की ब्रामीन हूं जिस अभय मुद्रा की बात करते हो भगवान संकर को चार हाथ है चार हाथ है एक हाथ में होता है और हस्त मुद्रा में ऐसे भी हाथ है, ऐसे भी हाथ है, ऐसे भी हाथ है, 28 मुद्राएं हैं, और 28 मुद्रा क्या है, जो माननी मोधी जी कर रहे हैं, यह सब को जानने क्या आवशक्ता है, एक मुद्रा वो है, जिसके हाथ में, जिसके हाथ में, डमरू बजावा है, डमरू, मतलब स्टार्ट करिए, प्र यह काता है कि जो भ्रस्ताचारी है जिसने जंता का पैसा लुटा है उसको जेल वेजिए तीसरा हाथ है जो यह काता है कि जंता को खाना कि लाइए और चौथा हाथ है चौथा हाथ है कि कभी भी बिक्सित भारत के लिए भविस के लिए इंसॉलबेशन के लिए ये भगवान स आपको यह धर्म नहीं पता है यार कहां से धर्म के बारे में पता करोगे त्रिसूल जो है भूत भविस और बरतमान की भी आख्या करता है इसलिए वो त्रिसूल है और हमारे प्रधान मंत्री भूत भविस और बरतमान को देखकर विक्सित भारत के संकल के साथ आगे बढ़ है इसलिए ये बात आपको समझ में नहीं आईगी इस वापति मोधिया सवापति मोधिया ये संविधान की बात करती है अभी मैंने कहा मिसा जी मैं आपके वारे में बोला हूँ नहीं कहा कि मैं बोलूंग। मिसा भारती जब पैदा हुई तो जेल में थे मेरे गिरू गोविंदाचारिया उस वक्त वो भी जेल में थे राम भादुर राय भी जेल में थे और लालू जी को राम भादुर राय ने सजेस्ट किया कि अपनी बेटी का नाम मिसा रखते इसलिए उनका नाम मिसा भारती जिस किताब का विमोचन राहूल गांधी ने किया M.K. स्टालीन की आत्म कथागा उसमें सबसे बढ़िया टॉपिक क्या है सभापती मोधिया पता है कि इमर्जन्सी में जो है मेरे पिता जी ने पुलिस को हेंड ओवर कर दिया और यहां बैटे हुए है अखलेस यादव जी इनके पिता जी के साथ मुझे कांप करने का मौकाबिलार बड़े आदमी थे इतने बड़े आदमी थे कि वो हमेशा कहते थे कि मैं तुम्हारा भासन सुनता हूँ उन्होंने मुझे इमर्जन्सी की कहानी सुनाई कि जिसनी इमर्जन्सी गए उनकी वाइफ के पास जो है खाना खिलाने के लिए अपने परिवार के पास दीता है आप सम्विधान की बात करते हो आपने का राज जी डिवीजन कर लिया आपको पता है कि क्या हुआ साथ मा संसोधान में जब नहरू ने किया तो उन्हों ने कहा संविधान की आत्मा आपने भी नरेंद्रमोदी कहा इसलिए मैं नहरू करा सवापति मौदिया साथ मा संसोधन ये किया कि राज जी को कोई अधिकार नहीं होगा अपना बांडरी चुनने का और यही अकारन है कि साथ में संसोधन के बाद 14 राज और 6 यूनि reconciliationी बन लेग आप संविधान की बात करते हो आप करते हो संविधान की बचाने की बात करते हो संविधान की प्रस्तावन न स्वरं सिंग कमीटी के बाद जब इमरेजंसी में सारे बड़े नेता चाहे वो लालु प्रसाद जी हो गुलाइम सी यादा वो करूना जी जी हो अड़वानी जी हो अटल जी हो हमबती नंदर बहुगुना हो कॉंग्रेस के जंद सेकर जी हो बाबु जग जीवन राम हो जब सारे जैप्रगास ने रायन मैं मैं MP की बात कर रहा है हम हिंदू हैं बिट्व यहां बैटा वाशिक है बुद्धिस्थ हैं इरिजऄ जीव उन्होंने कहा हैं हम बिदूस्थ फैस्ट है यह ओवे सि बैटे हुए इस्क्राम उनके लिए दर्व कभी से आपने हमारे देश को धर्म रिर्पेक्ष कर दिया रातों राद बेदल आपने उसमें इंटीग्रिटी सब्द जोड़ दिया पूरा देश जो है इमांदार है इसी कारण इमांदारी से चलता है आपने इमांदार जोड़ दिया और आपने उसमें सोशलिस्ट जोड़ दिया कैसे सोशलिस्ट हो सकते हम यार कोई कम्मिनिस्ट हो सकता है कोई कैपिट fundamental राइट हुए थे जो हमने फंडा हमारे फॉर फादर्स ने जो fundamental राइट्स दिये थे उसके साथ आपने fundamental डूटीज एक अलग सब्सक्राइब जोड़ दिया आप सम्विधान मनाने की बात करते हो पूरा का पूरा इंद्रा गांदी की सतस्था खतम हो गई थे उन्होंने कहा कि हम फिर से रिनिस्टेट हो के देश के प्रदानमंत्री बन जाएंगे आप मेरे उपर कोई कोश्चन नहीं कर सकते हो लोग सबाकिये जो समय है समय सिमाव पात साल उन्होंने का आप छे साल होगा संभिधान वही है अरे संभिधान मताने वाले हम संभिधान बदला और हमको कोई संगोच नहीं सवाल यह यह आरी और अनारी की बात करते हैं रिसी मुनी की बात करते हैं राजा राजा साहब आप हमारे मित्रों मैं एक ऐसा आदमी था जो तिहाड में आपसे मिलने के लिए गया कॉंग्रेस ने आपको जेल भेजा आपको पता है कि गुरू बसेस्ट विस्वामेत्र अगस्त मुनी ये कोई भी ब्राह्मिन नहीं थे रामायन महाभारत गीता लिखने वाले कोई भी ब्राह्मिन नहीं थे कोई भगवान ब्राह्मिन नहीं है रामायन बालमिकी ने लिखी मह भारत वेदवियास ने लिखा, चारो वेद और तेरा अपनिशाद, सभी वेदवियास ने लिखे जो मच्छवारे के बेटे थे, और चाहे वो रिसी अगस्त और रिसी कन्ननों, आप जो है आरी और अनारी के बीज में, और आफी के सांसद, कॉंग्रेस के सांसद, उन्हें संस्कृति के चार अध्याय लिखे, उस संस्कृति के चार अध्याय में उन्होंने लिखा, कि न कोई आरे है, न कोई अनारे है, जो हरी जन, जो सिरुल का स्तमिल नाडु का है, वही कलकत्ता का अब्रहमिल है, और जो कलकत्ता का OBC है, वही पंजाब का जो है सिक है, ये उन को साथ कहना चाहता हूं यहां जितने बुजुर्ग लोग बैटें में सौगत्राइदी बैटें होंगे, आज से 50 साल पहले किसी के किसी बड़े घर में, किसी गाव में कहीं कोई सोचाले नहीं होता था, चाहे बड़े परिवार की महिलाएं हो या छोटे परिवार की महला हो वो खेत में जाती थी तो जब खेत में जाती थी तो महतर प्रथा कहां से आ गया जो मुगलों ने दिया आप उसको सही मान रहे हो और आप पूरे देश को जो है हिंदुत के नाम पर आरी के नाम पर अनारी के नाम पर इसलाम के नाम पर केवल गुमराह करन ये काना बंद करो और देश को जो है साथ लेकर चलने की बात करो बस बस मैं अंत्वे सभापती मौदय एक पॉइंट है कि कल कहा गया कि स्पीकर साहब जो है जूख के प्रधान मंत्री जी को जो है अविबादन किये और राहुल जी को ऐसे अज मैंने एक फोटो देखा थल सेनाध्यक्ष का वर्धी में कहा जाता है कि कि सी को प्रणाव नहीं कर ये आज सारे ख़वारों में थल सेनाध्यक्ष का फोटो चपा है और अपनी मा को परशो के वर्धी में प्रणाम कर लगा तेत्र अपनिशत का एक स्लोक है अभिवादन सीलस्यो नित्यंग वृध्धा पसेविना चत्वारी तस्य वर्धंते आयूर विद्या यसुबलम आपसे जो भी बड़े आदमी हैं पद की मर्यादा की कभी परवान नहीं करिए अभी पारलेमेंट खतम हुआ मैं फरवरी की ब कर रहा था है मैं सबसे ज्यादा कॉंग्रेस पर टाइक करता हूं राहूल जी सोनिया जी या पूरा कॉंग्रेस गांधी परिवार मेरा टॉपिक है क्योंकि मेरे फादर 1975 में इमर्जंसी में सैक कर दिये गए उनकी जिन्दगी में नोकरी नहीं लिए उनीस मेंने मेरे परि द्रोही के परिवार के माने जाते हूं सोणिया जी आई सोनिया जी ने मेरा हाथ पकड़ा को सब के सामने चुकि सब के सामने पूबिक में एक काम हुआ काम हुआ इसलिए मैं पॉबिक में बात करा हूं और उन्होंने मैं भिजह कौन आज रहा थी लेकिन जैसे लोगों को पार्लिमेंट आना चीए मैंने प्रणाम क्या उनको मैंने ये ने सोचा कि वो सोनिया गांदी वो बड़ी हैं आप किस तरह के डिस्कोर्स में ले जाना चाहते हो माननी मोदी जी हमारे पार्टी के बड़े आदमी है पार्टी टीकट दी तो ओम बिरला जो है इस कुर्सी पर बैठे यदि उनको पैर चुके भी प्रणाम कर लेते हों बिरला जी तो उस कुर्सी की ताकत कम नहीं होती आपको भारतिस सभ्यता और संस्कृति के बारे में नहीं पता है तो आप जिंदिगी में कुछ नहीं कर सकते हो आज आप अंठानमे में हो अगले च का दिया इनी सब्दों के साथ जैन जै भारत